आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन गिवन है हमारे पास, at what distance the sun rays can be focussed by a converging lens of focal length 20 centimetre. Question में बोलने का मतलब ये है कि एक कन्वर्जिंग लेंस हमारे पास है जिसमें सन रेज उस पर इंसिडेंट हो रही है, ठीक है। अब ये पूछा जा रहा है कि उस कन्वर्जिंग लेंस जिसके लिए उसकी focal लेंथ की वैल्यू 20 सेंटीमीटर है, सन रेज जो वहाँ से इंसिडेंट हो रही है एक साइड से वो अनदर साइड पर, मतलब दूसरे साइड पर कितने डिस्टेंस पर फोकस होने वाली है, ठीक है। ये क्वेश्चन गिवन है। पहले इसके लिए लेते हैं हम डायग्राम। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जैसे हमने डायग्राम लिया हुआ डिनोट कर रहे हैं किसी कन्वर्जिंग लेंस को। कन्वर्जिंग लेंस क्या होता है? कॉन्वेक्स लेंस को ही हम कन्वर्जिंग लेंस कहते हैं। क्यों? उसका नेचर ये होता है कि जो लाइट इंसिडेंट्स होती हैं आफ्टर द इंसिडेंट ये REFRACTION के बाद किसी एक पॉइंट पर फोकस्ड होती हैं या फोकस होने लगती हैं। सो यहाँ पर हम उसके पोल पॉइंट को अगर दिखाना चाहते हैं तो पोल पॉइंट हमें पॉइंट ऊपर मिलने वाला है, ठीक है। अगर हम देखते हैं कि लाइट रेज जो हैं, ठीक है, वो कहाँ से आ रही हैं, वो लेफ्ट साइड से आ रही हैं। REFRACTION के बाद वे फोकस पॉइंट पर मिलती हैं, ठीक है। तो फोकस पॉइंट अगर हमने ये कहा है तो फोकस पॉइंट हम यहाँ पर कहते हैं कैपिटल एफ से। पोल पॉइंट से हम अगर फोकस पॉइंट तक के डिस्टेंस को देखते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं, उसे हम focal लेंथ कहते हैं और इसे स्मॉल एफ से डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर बोल दिया गया कि वो कितना है, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 20 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो हमें पूछा ये गया है कि कौन से डिस्टेंस पे जो सन रेज हैं वो फोकस होती हैं, ठीक है। तो हमने पहले ही बता रखा था कि कोई कन्वर्जिंग लेंस होता है, अगर उस लेंस के प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लाइट रेज इंसिडेंट कर रही हैं, आ रही हैं, तो ये फोकस पॉइंट से होकर के जाएंगे, ठीक है, या फोकस पॉइंट पर मिलेंगे। तो फोकस पॉइंट पर मिलेंगे मतलब हम उसे क्या कहेंगे कि ये वहां पर सेंटर्ड हो रही हैं, फोकस्ड हो रही हैं। यही क्वेश्चन पे पूछा गया था। तो हमें पूछा जा रहा था कि कौन से डिस्टेंस पर सन रेज फोकस होती हैं, तो उसका डिस्टेंस या उसकी दूरी भी क्या होने वाली है, वो भी 20 सेंटीमीटर ही होने वाली है। तो हमारे लिए क्वेश्चन का आंसर कितना रहने वाला है, 20 सेंटर पर 20 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर सन रेज जो हैं वो कन्वर्जिंग लेंस से फोकस्ड होंगी। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।